Hello friends, welcome back my YouTube channel MS Maths, जहां अपलोड करता हूं BSc मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स से रिलेटेड वीडियो लेक्चर्स। इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम यहाँ पे कॉमन इमीटर ट्रांजिस्टर जो होता है उसका पूरा प्रैक्टिकल कैसे परफॉर्म करना होता है, उसकी कैलकुलेशन कैसे करनी होती है, क्या क्या आपको फाइल में लिखना होता है, क्या कैलकुलेशन करनी होती है, कैसे आपको ग्राफ बनाना होते हैं, सारा कुछ यहाँ पे डिस्कस करने वाला है with the help of virtual lab. तो आईआईटी कानपुर की एक वेबसाइट है जहां से मैं आपको पूरा वर्चुअल लैब के बारे में बताऊंगा और वर्चुअल लैब में हम उसको पूरा परफॉर्म करेंगे विद the like उसका डेटा भी हम वहां से हम लेंगे, वहां पे पूरा एकदम से परफॉर्म करके मैं आपको पूरा वहां पे समझाऊंगा। तो सबसे पहले तो यार देख लो ये इसका एपरेटस होता है। ये बेसिकली यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये ये ट्रांजिस्टर का एपरेटस है। इसके अंदर यहाँ पे बैटरी सोर्स लगा होता है, ये बैटरी सोर्स यहाँ पे लगे हैं, ठीक है, प्लस माइनस लगे हैं, और यहाँ पे बीच में ट्रांजिस्टर लगा। अभी आपको इतना कुछ खास समझ नहीं आएगा, जब मैं आपको पूरा समझा दूंगा then आपको बोर्ड अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ये ऐसा सर्किट इसका होता है। अभी हमको यहाँ पे इसका कैरेक्टरिस्टिक देखना होता है। तो मेन जो है ऑब्जेक्ट क्या होता है, ऑब्जेक्ट के बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। ऑब्जेक्ट जो होता है बेसिकली इसका to study the transistor characteristic in common emitter. Common emitter वाला जो कॉन्फ़िगरेशन होता है जिसके अंदर एमीटर कॉमन होता है, एनपीएन वाले ट्रांजिस्टर, पीएनपी या एनपीएन ट्रांजिस्टर हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं और उस मोड के अंदर जो हम यहाँ पे input output dynamic resistance, statics resistance find करेंगे और जो कैरेक्टरिस्टिक होती है उसके अंदर जो इसका ग्राफ बनता है, आउटपुट के अंदर इसका ग्राफ इस टाइप से बनता है डिफरेंट डिफरेंट वोल्टेज के अंदर, इनपुट के अंदर इसका ग्राफ जो होता है वो ऐसा बनता है, ठीक है। अब एक चीज यहाँ पे ध्यान क्या रखनी है, मेन चीज जो है वो ये ध्यान रखें, जब मैं आपको सर्किट बताऊंगा उस टाइम बता दूंगा, ठीक है। अभी आप देखते हैं इसमें क्या क्या अपरेटर्स यूज करना है, ये ऐसे फाइल आपको पूरा लिखना होता है। अपरेटर्स यूज के अंदर एक्सपेरिमेंटल किट जो पूरा वहां पे है उसके अंदर DC voltage, like DC volt meter, ammeters, power supply होनी चाहिए, कनेक्टिंग वायर से सारा कुछ लिख सकते हैं। फार्मूला यूज बेसिकली हम रेजिस्टेंस के लिए फार्मूला क्या यूज करेंगे, V B E I B. चलो एक बार पहले मैं आपको यहाँ से सर्किट डायग्राम बता देता हूँ एंड then सारा कुछ क्लियर हो जाएगा। ये जो ट्रांजिस्टर का हम यूज कर रहे हैं ये बेसिकली यहाँ पे हम एनपीएन ट्रांजिस्टर को यूज कर रहे हैं, ठीक है। N sorry PNP, sorry for that, PNP transistor use कर रहे हैं। पीएनपी ट्रांजिस्टर जो है उसका हम यहाँ पे कॉमन इमीटर जो कॉन्फ़िगरेशन है, इमीटर यहाँ पे ग्राउंड हो रहा है, दोनों में कॉमन है, ठीक है। अब यहाँ पे जब इमीटर से करंट आ रही है तो ये करंट नेगेटिव होगी, बाहर की तरफ जाएगी, तो ये जो यहाँ पे करंट होगी वो आईबी यानी बेस करंट होगी, और बेस करंट हमेशा किसमें होती है, माइक्रो एम्पियर में होती है। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, मिली एम्पियर में कलेक्टर करंट, कलेक्टर करंट और इमीटर करंट दोनों बड़े होते हैं, दोनों साइज में ज्यादा होते हैं, इसलिए इनकी करंट मिली एम्पियर में होती है और बेस हमेशा किसमें होता है, माइक्रो में होता है। ये चीज आपको ध्यान में रखना है। अब यहां से करंट ऐसे आ रहा है तो यहाँ पे क्या होगा भैया, नेगेटिव हो जाएगा, यहाँ पे पॉजिटिव हो जाएगा। अगेन ये ये भी इधर से आ रहा है तो ये नेगेटिव हो जाएगा, ये पॉजिटिव हो जाएगा और ये ग्राउंड हो जाएगा बीच में। वोल्टेज जो होता है हमेशा पैरेलल में, वोल्ट मीटर पैरेलल में लगता है, आप जानते हैं। तो इस इधर माइनस है तो भैया इधर भी माइनस आ जाएगा, यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे भी प्लस आ जाएगा। ये वाला जो यहाँ पे जंक्शन होता है, इस जंक्शन को कहते हैं बीई जंक्शन, यानी कि बेस इमिटर जंक्शन। और ये जो जंक्शन आप देख रहे हैं इसको आउटपुट कहते हैं, ये इनपुट जंक्शन होता है और ये यहाँ पे क्या होता है, आउटपुट जंक्शन होता है। ये यहाँ पे सीई जंक्शन या ईसी जंक्शन कह दो इसको, सीई कह दो या ईसी जंक्शन कह दो। ये कॉन्फ़िगरेशन कौन सा है, ये कॉन्फ़िगरेशन Common Emitter कॉन्फ़िगरेशन है, ठीक है। अब यहाँ पे ट्रांजिस्टर हमने पीएनपी वाला यूज कर रखा है, पूरा सर्किट डायग्राम है इसका। अब एक चीज ध्यान में रखनी है कि नाउ बात करते हैं यहाँ पे इसके जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं वो हम कैसे यहाँ पे डिफाइन करेंगे। देखो सबसे पहले बात करते हैं हम यहाँ पे इनपुट कैरेक्टरिस्टिक के बारे में। तो जब इनपुट कैरेक्टरिस्टिक बनाएँगे ना तो उस टाइम पे आपको क्या ध्यान रखना। अच्छा पहले मैं आपको एक चीज बता देता हूँ, यहाँ पे जो करंट है, इनपुट करंट जो है, इनपुट करंट आईबी है और इनपुट वोल्टेज आईबीई वोल्टेज हो जाएगा, ठीक है। बीई यानी कि बीई जंक्शन है, इसलिए हम वीबीई कहेंगे। और यहाँ पे जो आउटपुट करंट है ना, आउटपुट करंट हो जाएगा IC, collector current output current हो जाएगा Common Emitter के अंदर, और वी सीई या ईसी, वीईसी जो है वो क्या हो जाएगा यहाँ पे वोल्टेज हो जाएगा। अब एक चीज ध्यान रखना, जब हम इनपुट कैरेक्टरिस्टिक बनाएँगे तो इनपुट कैरेक्टरिस्टिक जो बनेगी यहाँ पे आ जाएगा करंट, ये हो जाएगा आईबी और ये क्या हो जाएगा आई, आईबी एंड वीबीई, ये दोनों क्या है इनपुट करंट एंड वोल्टेज, इनके बीच में आपको जो है वो ग्राफ बनाना है। अब ग्राफ जब बनाएँगे तो इसका जो ग्राफ मिलेगा वो आपको ऐसा मिलेगा डिफरेंट डिफरेंट वोल्टेज के ऊपर। अब डिफरेंट डिफरेंट वोल्टेज कैसे, कौन सी वोल्टेज यहाँ पे कौन कांस्टेंट रह रहा है, जब हम यहाँ पे आईबी और आईई यानी कि इनपुट कैरेक्टरिस्टिक बनाएँगे तो आउटपुट वोल्टेज जो है वो वीईसी जो है वो क्या रहेगा यहाँ पे कांस्टेंट हो जाएगा। और सिमिलरली अगर मैं यहाँ पे आउटपुट की बात करता हूँ, आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक की, तो अब यहाँ पे आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक बनेगा ना वो कुछ इस टाइप का बनेगा, लेकिन यहाँ पे कांस्टेंट क्या रहेगा, ये बनेगा आईसी और वीईसी के बीच में, ठीक है, output current and output voltage के बीच में। और यहाँ पे कांस्टेंट रहेगा इनपुट करंट, ठीक है, इनपुट करंट कांस्टेंट रहेगा। तो क्या ध्यान रखना, सीधा सा फार्मूला, आउट इनपुट के अंदर आउटपुट का वोल्टेज कांस्टेंट रहेगा और आउटपुट के अंदर इनपुट का करंट कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इसके अंदर ऑब्जर्वेशन टेबल्स कैसे बनेगी। ऑब्जर्वेशन टेबल्स में सबसे पहले हम बात कर रहे हैं यहाँ पे इनपुट के बारे में, ठीक है। जो इनपुट करंट है उसके बारे में बात कर रहे हैं। इनपुट टेबल जो है उसके अंदर क्या करना है, दो ही चीज आपको यहाँ पे शो करना है। देखो ये तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे तीन जो है वो डिफरेंट डिफरेंट ग्राफ यहाँ पे बना रहे हैं। कांस्टेंट क्या रहेगा, सीई करंट, यानी कि आउटपुट वोल्टेज कांस्टेंट रहेगा। तो पहले आपको क्या करना, आउटपुट वोल्टेज को कांस्टेंट करना, वन वोल्ट पे, फोर वोल्ट पे, सेवन वोल्ट पे, डिफरेंट डिफरेंट वोल्टेज पे हम लेंगे। दो ही टेबल बनेगी, क्या बनेगा, आपको यहाँ पे वीबीई को चेंज करना है, यानी कि वोल्टेज को चेंज करते जाना है और करंट ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा। कैसे चेंज होगा बात करता हूं यहाँ पे इस एक्सपेरिमेंटल के अंदर। एक्सपेरिमेंट सेटअप में आप क्या देख रहे हैं यहाँ पे, ये जो एक्सपेरिमेंट सेटअप है, इस एक्सपेरिमेंट सेटअप में यहाँ पे आप देख सकते हैं इनपुट कैरेक्टरिस्टिक है, कॉमन सीई है। देखो यहाँ पे इस तरफ़ टेबल बनती जाएगी और हम क्या करेंगे इस वाले करंट को, देखो मैं आपको पूरा कुछ बता देता हूँ कौन क्या है यहाँ पे। ये जो वोल्टेज देखो यहाँ पे चलो लिख भी रखा है वैसे, ये जो है वो आईसी है, आईसी करंट हो जाएगा, यानी कि आईसी करंट को डिनोट करेगा ये, ये हो जाएगा वीसीई आउटपुट के लिए, और ये हो जाएगा आईबी करंट इनपुट करंट हो जाएगा, और ये हो जाएगा वीबीई इनपुट वोल्टेज। ठीक है, अब जब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे सबसे पहले हम जो लिख रहे हैं that is for input characteristic. तो इनपुट कैरेक्टरिस्टिक में आउटपुट का वोल्टेज कांस्टेंट रहेगा, आउटपुट का वोल्टेज कांस्टेंट रहेगा मतलब हमको आर एच यानी कि यहाँ पे जो रेजिस्टेंस लगा है ना, इस आर एच को चेंज करना है। बेसिकली अब हम कैसे चेंज करेंगे, देखो यहाँ पर अगर मैं इस टेबल में देखता हूं तो 0.4 ले रखा है, और कितने पे बात कर रहे हैं, 1 वोल्ट पे। वीसीई कितना है, 1 वोल्ट है। तो मैं क्या कर दूंगा यहाँ से आ, इसको देखेंगे, आउटपुट को चेंज करेंगे तो यहाँ से मैं आउटपुट को आप यहाँ पे देखना, इस इस वाले इसके अंदर अगर मैं इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ, एक सेकंड, यहाँ पे अगर आप देखेंगे इसको जूम कर देते हैं, और ये यहाँ पे क्या कर रहा हूं मैं आउटपुट को थोड़ा सा, एक सेकंड, अब देखो यहाँ पे क्या कर रहा है, मैं आउटपुट को चेंज कर रहा हूँ। आउटपुट को कितना कर रहा हूँ, या आउटपुट को यहाँ पे मैं कर, कर रहा हूँ यहाँ पे वन वोल्ट पे कांस्टेंट कर रहा हूँ, एक सेकंड, ये वन वोल्ट पे देखो ये वाली जो चीज है यहाँ पे क्या होगी, वन वोल्ट पे कांस्टेंट हो गई, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये पूरा वन वोल्ट पे कांस्टेंट, वीसीई यहाँ पे वन वोल्ट पे कांस्टेंट हो गया, और करंट से अपने को मतलब नहीं है, अपने को क्या करना है, वोल्टेज को कांस्टेंट करना है। ओके, अब क्या कर लेंगे हम यहाँ पे, नाउ अब हम क्या करेंगे, इसको चेंज करेंगे। बेसिकली क्या करेंगे, अब हम यहाँ पे वीबीई को चेंज करेंगे, यानी कि इनपुट वाले को, आर एच वन जो है ना वो इनपुट के लिए। तो क्या हो जाएगा, मैं यहाँ से इसको मान लो फोर, देखो बेसिकली इसमें वन टू ले रहा है तो मैं फाइव पे ले लेता हूँ, मान लो फाइव पे लिया मैंने, तो ये क्या हो गया, फाइव पे हो गया। तो ये फाइव पे हो गया कौन, आर एच। तो फाइव पे होने का मतलब यहाँ पे चलो इसको रेजिस्टेंस को अपने को नहीं देखना, अपने को देखना है इसके वोल्टेज को। तो यहाँ पे वोल्टेज कितना ले रखा है, 0.4 ले रखा है, यहाँ पे देखेंगे 0.4 है। तो वैसे तो देखो यहाँ पे जीरो आ रहा है, तो ये दूसरा एपरेटस से क्या हुआ, हम यहाँ पे वर्चुअली इसको समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे वोल्टेज मैं यहाँ पे बढ़ा रहा हूँ जीरो पॉइंट, यहाँ पे मैं कर देता हूँ जीरो पॉइंट, यहाँ पे आप देख सकते हैं जीरो पॉइंट सिक्स कर दिया, चलो मैंने, या जीरो पॉइंट एट किया है, ठीक है, जीरो पॉइंट एट कर लो, या फिर एक काम करते हैं जीरो पॉइंट फोर आ गया, चलो जीरो पॉइंट जीरो फोर हो गया यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे मैंने जीरो पॉइंट फोर लिखा है, उसको आप छोड़ो, हम सिर्फ क्या कर रहे हैं यहाँ पे इनपुट दे रहे हैं। तो इनपुट क्या किया मैंने, इसको बढ़ाया, जब ये कांस्टेंट है, इसको मैंने वन ही रखा अभी तक, ये क्या हो रहा है, फोर हो रहा है, तो ये हो जाएगा फोर। अब इसमें कितना आया वैल्यू 2.16, तो हम क्या करेंगे एड टू टेबल, यहाँ पे वन वोल्टेज देखो कलेक्टर जो है वो यहाँ पे कलेक्टर इमीटर वोल्टेज जो है वो कांस्टेंट है वन, और यहाँ पे क्या आया 0.04 पे इसका वैल्यू आया ये, ठीक है। बेस करंट जो है वो कैसे है, माइक्रो एम्पियर में है, माइक्रो एम्पियर में, और वोल्टेज यहाँ पे वोल्ट में, ठीक है। एंड देन अब हम क्या कर रहे हैं, इसको हम कर रहे हैं वन की बजाय, सॉरी 0.04 की बजाय हम इसको कर रहे हैं यहाँ पे 0.04 की बजाय 0.08 कर दिया, चलो ठीक है, 8 कर देते हैं यहाँ पे, एक सेकेंड, ये हो जाएगा जीरो पॉइंट एक सेकेंड, थोड़ा जूम कर लेते हैं।
यहाँ से अब क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा हम कर देते हैं 0.08 इसको देखना ना, ये जो नीचे है वी बी ई इसको हम 8 में कर देते हैं, ठीक है, ये हो जाएगा यहाँ पे 8 ओके अब देखो, अब यहाँ पे जो वैल्यू आई 2.26 इसको हमने क्या किया, टेबल में ऐड कर दिया, ये हो गया हम टेबल में, इसको नोट कर लेंगे। अब क्या करना अगेन आपको यहाँ पे इसको टू पे ले लो तो ये हमने फिर टेबल में ऐड कर लिया। फिर और इसको बढ़ाएँगे, ठीक है, ये वाला वोल्टेज बढ़ता जाएगा, इसको हम फिर टेबल में ऐड कर दिया। फिर और ये वोल्टेज बढ़ता जाएगा, लेकिन अभी ये आउटपुट वोल्टेज कांस्टेंट रहेगा यहाँ पे। फिर और नोट करेंगे इसको टेबल में। अब इसका क्या करना है, ग्राफ प्लॉट करना है। ग्राफ कैसे प्लॉट करना है, एक्स एक्सिस पे क्या लेना आपको, वोल्टेज लेना है, वाई एक्सिस पे क्या लेना है, करंट लेना है। तो हमने क्या किया, इसका प्लॉट किया यहाँ पे, ये देखो ये क्या हो गया, देखो इधर करंट है माइक्रो में, प्लॉट कैसा बन रहा है, ऐसा बन रहा है। एक, एक काम एक काम करते हैं, हम थोड़ा सा और यहाँ पे डेटा देते हैं ताकि आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। एक सेकंड, एड टू टेबल कर देते हैं, छोटे छोटे वैल्यूज ले लेते हैं ताकि आपको पूरा ग्राफ जो है वो अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। बहुत सारे डेटा होंगे तो अच्छे से ग्राफ दिखेगा। ओके नाउ अब हम इसको कर देते हैं प्लॉट। तो अब देखो इनपुट में कैसा मिल रहा है आपको, ये इसी टाइप का मिल रहा है, ठीक है। अब इनपुट ग्राफ में आपको इस डेटा का बता देता हूँ, इनपुट ग्राफ ये देखो ऐसे, इनपुट ग्राफ में क्या दिख रहा है आपको, ये ऐसे ऊपर की तरफ जाता हुआ दिख रहा होगा, ठीक है। ये देखो ये ऐसे, ये ऐसे ग्राफ बन रहा है इसके अंदर ऐसे, तो वही क्या हो रहा है यहाँ पे ऐसे ग्राफ मिल रहा है आपको, ठीक है। ये इस टाइप से ग्राफ मिलेंगे, एक ग्राफ ऐसा मिल गया, फिर दूसरा ग्राफ इसी से स्टार्ट हो गया ऐसा मिलेगा, फिर तीसरा ग्राफ ऐसा मिलेगा। तो ये इनपुट है, इनपुट ग्राफ बना रहे हैं, इसका मतलब क्या हो रहा है, आप यहाँ पे इनपुट दे रहे हैं उसको, और इनपुट में इनपुट जब बन रहा है तो इन दैट केस क्या हो रहा है, यहाँ पे इनपुट जब बन रहा है तो यहाँ पे क्या करना है आपको, आपको रेजिस्टेंस फाइंड करना है। अब कैसे फाइंड करेंगे रेजिस्टेंस, देखो रेजिस्टेंस फाइंड करने के लिए यहाँ से क्या होगा, देखो यहाँ से आपको क्या करना है, static resistance and dynamic resistance find करना है। Static resistance and dynamic resistance कैसे फाइंड होता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं आरडी लिखा है, इसका मतलब डायनामिक है। डायनामिक में क्या लेना है आपको, डिफरेंस लेना है। कोई भी वोल्टेज की दो वैल्यू ले लो आप यहाँ से, कोई भी वोल्टेज की दो वैल्यू ले लो यहाँ से, इसके ग्राफ के अलोंग, कोई भी ग्राफ के अलोंग वोल्टेज की वैल्यू, उसके करस्पॉन्डिंग नीचे, सॉरी इधर से करंट की वैल्यू और इधर से नीचे क्या आ जाएगी वोल्टेज की वैल्यू, उससे उसका डिफरेंस लेके फिर उसको निकालना। फिर इसी टाइप से क्या करना है आपको, Statics निकालना है। Statics में क्या करना है, स्टैटिक रेजिस्टेंस में आपको पर्टिकुलर किसी एक पॉइंट पे, ठीक है, इससे बता देता हूं मैं आपको, चलो और इजी किया जाएगा यहाँ से। Statics में क्या, देखो यहाँ से ये एक मैंने वोल्टेज, एक मैंने ये लिया है, एक पॉइंट ये लिया, एक इसके अक्रॉस, एक इसके अक्रॉस, ये हो जाएगा डेल्टा आई बी और ये हो जाएगा डेल्टा आई वी बी। तो क्या हो जाएगा delta V like V is equals to क्या होता है, I R होता है, तो आर इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, वी बाई आई हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, वी बी ई अपॉन ये हो जाएगा डेल्टा आई बी। तो ये क्या हो जाएगा, डायनामिक रेजिस्टेंस आर डी। फिर क्या करेंगे, एक पर्टिकुलर पॉइंट पे ले लेंगे। अब हम क्या करते हैं, पर्टिकुलर पॉइंट की बात कर लेते हैं। तो पर्टिकुलर पॉइंट जब हम यहाँ से लेंगे, मान लीजिए ये वाला एक पर्टिकुलर पॉइंट मैंने यहाँ से उठाया इस पॉइंट पे, ठीक है, इस पर्टिकुलर एक पॉइंट पे, तो एक पॉइंट पे आप क्या कर दो, I V B E upon I B कर दो, तो वो क्या हो जाएगा, उसका रेजिस्टेंस हो जाएगा। ये क्या था, इनपुट कैरेक्टरिस्टिक। अब क्या करना है, सेम एज इट इज हम यहाँ पे क्या करेंगे, आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक को देखेंगे। तो आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक के बारे में बात करते हैं, सेम एज इट इज है हमारे पास में।
ठीक है, अब बात करते हैं यहाँ पे आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक। आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक कैसा बनेगा मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे। ये इस टाइप का है। आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक में क्या करना है, इनपुट करंट को कांस्टेंट रखना है। इनपुट करंट देख सकते हैं आप यहाँ पे, जैसे ये इनपुट करंट है, ये आउटपुट की टेबल यहाँ पे बना रखी है। आउटपुट की टेबल में देखो आईबी को कांस्टेंट रखा है। अब यहाँ पे आईबी कैसे कांस्टेंट होगा आप देख सकते हैं, आईबी को कांस्टेंट रखना ना, आईबी कांस्टेंट रहेगा। तो मतलब क्या करूँगा, पहले वाला रेजिस्टेंस को चेंज करूँगा। मान लो मैंने आईबी को टेन इलेवन पॉइंट ट्वेंटी वन पे कांस्टेंट कर दिया। अब क्या करेंगे, इसको चेंज करेंगे, यानी कि ये वाला वोल्टेज यहाँ पे चेंज होगा। ठीक है, तो क्या करेंगे, ये यहाँ से चेंज हुआ, ऐड टू टेबल कर देते हैं। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज लेनी है इसकी, और यहाँ पे हम क्या कर देते हैं, टेबल में इसको नोट कर लेंगे। ठीक है, टेबल पे आपको क्या लिखना है, सिर्फ करंट है। अब ये चीज आपको क्या करनी है, तीन से चार बार डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज के लिए। अभी देखो यहाँ पे हमने क्या लिया था, इलेवन पॉइंट ये लिया। ठीक है, जैसे आप यहाँ पे देखो, ये एक तो किसके लिए हो जाएगा, हंड्रेड माइक्रो एम्पियर पे हो जाएगा, फिर ये यहाँ पे क्या हो जाएगा 150 माइक्रो एम्पियर, फिर 200 micro ampere. Different different values पे आपको वैल्यू लेनी। फिर यहाँ से आपको IC and IC, VCE and IC को नोट करना, वीसी एंड आईसी को यहाँ से नोट कर लेंगे। ये यहाँ से आप देख सकते हैं नोट हो गई है। और अब इसका क्या करते हैं, ग्राफ प्लॉट कर देंगे। ये देख सकते हैं आप इसका ग्राफ कैसा मिलेगा, ये ऐसा ग्राफ मिलेगा, ऐसा इस टाइप का ग्राफ मिल रहा है आपको। ठीक है, ये इस टाइप का ग्राफ मिलता जाएगा और आगे ये कांस्टेंट हो जाएगा। अब क्या करना, सेम दो लेंगे डिफरेंस के फॉर्म में, तो क्या हो जाएगा, वहाँ से आपको आरडी मिल जाएगा, डायनामिक रेजिस्टेंस मिल जाएगा। अब इसके कैलकुलेशन मैंने यहाँ पे कर रखा है, हम कैलकुलेशन के बारे में कैलकुलेशन में भी थोड़ी नजर डाल देते हैं। ठीक है, ये कैलकुलेशन है यहाँ पे कर रखी है, आप देख सकते हैं, एक सेकेंड, ये यहाँ पे कैलकुलेशन कर रखी है, ये इसका ग्राफ है। ये देखो इस टाइप से आपका आउटपुट ग्राफ मिल जाएगा और इसकी कैलकुलेशन यहाँ ये रही। देखो क्या हो रहा है, सबसे पहले हमारे पास में इसको हमने वन वोल्ट रखा था और ये हमारे पास वैल्यूज आई थी, तो हमने क्या किया वी बी और इसमें डिवाइड कर दिया, ये स्टैटिक मिल गया। अब आपको डायनेमिक का चाहिए तो डायनेमिक में क्या कर देंगे, डिफरेंस ले लेंगे, तो डेल्टा वी अपॉन डेल्टा में डिवाइड कर देंगे, डायनेमिक मिल जाएगा। आउटपुट की बात करते हैं, ठीक है, ये आउटपुट हो जाएगा, ये Statics हो जाएगा, ये इसका डायनेमिक हो जाएगा। अब क्या करना है, आपको करंट गेन फाइंड करना है। तो बीटा करंट क्या होता है, बीटा होता है। कॉमन इमीटर के अंदर क्या होता है, बीटा होता है। बीटा क्या होता है, in output current upon input current. Output current ये है, इनपुट करंट ये है, इसका डिवाइड करेंगे, करंट गेन एक से बहुत ज्यादा मिल रहा है, 170 मिल रहा है, बहुत ज्यादा है। ठीक है, और करंट गेन क्या हो जाएगा, डेल्टा आईसी और ये, ठीक है, ये हो जाएगा डीसी करंट गेन। डीसी में क्या करना है आपको, सीधा आईसी में आईबी का डिवाइड करना है। और ये एसी करंट गेन, ये क्या है, एसी करंट गेन, ये डीसी करंट गेन है, एसी करंट गेन है, वही आपको डिफरेंस लेना है दो करंट का और Like आउटपुट का डिफरेंस और इनपुट का डिफरेंस उसका डिवाइड करना, वो भी 200 अराउंड मिल रहा है। ठीक है, तो मतलब बीटा की वैल्यू आपको क्या मिल रही है, बहुत ज्यादा मिल रही है। ठीक है, ये पूरा जो है हमने यहाँ पे डिस्कस किया और इसका रिजल्ट में आपको क्या क्या लिखना है, input and output characteristic are plotted and यहाँ पे हम बात कर रहे हैं स्टैटिक रेजिस्टेंस इनपुट आपको ये मिला, डायनामिक रेजिस्टेंस इनपुट ये मिला, स्टैटिक रेजिस्टेंस आउटपुट ये वन किलो मिल गया और ये यहाँ से मिल गया। ठीक है, और ये बीटा जो है वो बीटा डीसी का वैल्यू ये मिल गया और बीटा एसी का वैल्यू आपको यहाँ से ये मिल गया। ये सारे आपको लिखने होते हैं, ऐसा आपका पूरा एक्सपेरिमेंट यहाँ पे परफॉर्म हो जाता है और बिल्कुल सिंपल। आउटपुट आउटपुट के लिए ये ध्यान रखना है, आउटपुट के लिए क्या ध्यान रखना है कि आपको यहाँ पे आउटपुट जब यहाँ पे शो करेंगे तो उस टाइम पे आउटपुट शो करेंगे तो इनपुट करंट यहाँ पे कांस्टेंट रहेगा, आईबी कांस्टेंट रहेगा पर्टिकुलर एक वैल्यू पे। और जब हम बात करेंगे यहाँ पे आउटपुट करंट के लिए, ठीक है, सॉरी इनपुट, इनपुट के लिए जब हम बात करेंगे यहाँ पे इनपुट के लिए, एक सेकंड, जब हम यहाँ पे इनपुट के लिए बात करेंगे तो इनपुट में क्या हो जाएगा, V B E C, V B C, V E C यानी कि ये वाला वोल्टेज जो है वो कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। अब ये इसका एपरेटस है। अब अगर आप इसको अच्छे से देखेंगे, एक सेकंड मैं आपको एक्चुअल एपरेटस बता देता हूँ ये, ठीक है, ये इसका एपरेटस है। इसके अंदर देखो ये वाला वोल्टेज जो है वो इनपुट वोल्टेज है, ये इनपुट करंट है, ये वाला आउटपुट वोल्टेज, आउटपुट, आउटपुट करंट है और ये आउटपुट वोल्टेज है। तो जब हम यहाँ पे, जब हम यहाँ पे देखो ध्यान से समझना, जब हम यहाँ पे वोल्टेज इनपुट की बात करेंगे तो इनपुट के अंदर क्या हो रहेगा, वी सी ई जो है वो कांस्टेंट रहेगा, यानी कि ये वाला, ये वाला जो आप देख रहे हैं ये रहेगा कांस्टेंट। और जब आउटपुट की बात करेंगे, आउटपुट वाले में क्या करना है, आईबी जो है वो कांस्टेंट रहेगा। आईबी मतलब ये वाली जो करंट है ये कांस्टेंट रहेगी, ठीक है। जब हम आउटपुट की बात करेंगे तो इनपुट का करंट कांस्टेंट रहेगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रहा, ठीक है, ये मैंने टेबल में भी लिख रखा है, टेबल में भी यहाँ पे आप देख सकते हैं, बिल्कुल टेबल जब हम बनाते हैं तो इन दैट केस यहाँ पे जब हम आउटपुट लेते हैं तो इनपुट करंट, आउटपुट में इनपुट करंट आईबी यहाँ पे कांस्टेंट रहता है और इनपुट के अंदर जो होता है वो आउटपुट वोल्टेज जो होता है वो कांस्टेंट होता है, ठीक है। तो ये पूरा यहाँ पे आपका एक्सपेरिमेंट यहाँ पे खत्म होता है। So this is all about the common emitter. So thanks for watching my video, keep watching MS Maths and इसी टाइप के फॉर मोर वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, bye bye.